हेलो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम taxim के बारे में बात करेंगे। तो गाइज़, यहाँ आप जो मेरे हाथ में देख रहे हैं ये taxim Injection है जो कि काफ़ी फेमस है और आपने भी इसका नाम ज़रूर सुना होगा। दोस्तों ये taxim 500 mg का इंजेक्शन है। इसके अंदर सीफोटैक्सिम सोडियम होता है जो कि एक एंटीबायोटिक दवा होती है। गाइज़ ये आर एक्स यानी कि प्रिस्क्रिप्शन बेस है और एल्कम लैबोरेटरीज को बनाते हैं। दोस्तों ये I am और आई we use के लिए होता है, यानी आप इसको इंट्रामस्कुलर और इंट्रावेनस रूट से दे सकते हैं। तो दोस्तों ये इंजेक्शन एक हॉस्पिटल में ट्रेंड नर्सिंग स्टाफ के द्वारा दिया जाता है। ऐसी कोई भी मेडिसिन आप कभी भी घर पे खुद से ना लें, वरना आपको भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है दोस्तों। तो चलिए इसके बेनिफिट्स की हम बात कर लेते हैं, इसके क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, ये कौन-कौन से बेनिफिट्स देता है। तो दोस्तों ये एक एंटीबायोटिक दवा है, जैसा कि हमने बात की, एक एंटीबायोटिक दवा है जो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा दी जाती है। तो गाइस जब भी किसी मरीज़ को कट लग जाता है, घाव हो जाता है, फोड़ा या फुंसी हो जाते हैं, फोड़ा फुंसी होने लगते हैं और कोई चोट लग जाती है, कोई सर्जरी होती है मान लीजिए, और सर्जरी में या किसी चोट में टाँके लगते हैं जिनको कि स्टिचेस कहा जाता है, यानी टाँके वगैरह लग जाते हैं। जैसे कि किसी को कोई चोट लग गई और इस पर जो टाँके लगे हैं, तो गाइज़ इन टाँकों को सुखाने के लिए, कट, घाव, फोड़ा, फुंसी, इन सब चीज़ों को सुखाने के लिए काफ़ी अच्छा इंजेक्शन माना जाता है। दोस्तों सीफोटैक्सिम सोडियम काफ़ी अच्छा साल्ट होता है। तो जब भी किसी को टाँके लगते हैं, सर्जरी वगैरह में टाँके लग जाते हैं, कोई माइनर या मेजर इंजरी वगैरह हो जाती है, उस समय जो टाँके वगैरह लगते हैं, कट घाव हो जाता है, उसके लिए काफ़ी अच्छा होता है। इसके अलावा गाइज़ ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन यानी कि बैक्टीरिया की वजह से जो इन्फेक्शन हो जाते हैं बच्चों में, उसके लिए काफ़ी अच्छा होता है। किसी का कान बहने लगता है उसमें भी फ़ायदा करता है। इसके अलावा किसी को कोई स्किन का इन्फेक्शन हो जाता है, स्किन सॉफ्ट टिश्यू इन्फेक्शन, मान लीजिए कोई चोट लगी, स्किन में पस पड़ गया, मवाद पड़ गया, घाव बन गया और घाव जो है सूखता नहीं है, मवाद निकलता रहता है, तो ऐसी कंडीशन को ठीक करता है। तो दोस्तों इस तरह से इसके जो है फ़ायदे हो जाते हैं। बात कर लें इसके एम आर पी की, तो बाईस तेईस रुपये में आपको मिल जाता है और इस तरह से ये मेडिसिन निकलती है गाइस। इसके अंदर इंजेक्शन निकलता है और जो है यहाँ पर स्टिल वाटर निकलता है। तो जब भी नर्सिंग स्टाफ इस इंजेक्शन को लगाते हैं तो कुछ बातों का विशेषकर ध्यान दिया जाता है कि स्टिल वाटर को मिक्स करने के बाद इसको जब हिलाते हैं तो इसके अंदर पार्टिकल्स वगैरह ना हो, इंजेक्शन साफ़ सुथरा हो, दही की तरह ना फटा हुआ हो। और अगर ऐसा होता है तो उस कंडीशन में नहीं लगाना है, दूसरी वाइल यूज़ करनी है।
और इसके लिए गाइज़ इंजेक्शन कैसे तैयार करते हैं, कैसे चेक वेक करते हैं, ये सारी चीज़ें जानने के लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, तो उसको आप जो देख लें चैनल पर, आपको जानकारी और अच्छे से हो जाएगी। तो गाइज़ इस तरह से इस इंजेक्शन के काम रहते हैं। और अगर हम देखें कि इसके साइड इफ़ेक्ट कौन-कौन से होते हैं, मतलब मरीज़ को लगाने के बाद क्या-क्या समस्या उनमें आ सकती है, तो दोस्तों जैसा कि एक एंटीबायोटिक दवा है, फ़ायदे के साथ साथ कुछ साइड इफ़ेक्ट भी कर सकती है। और जो मरीज़ों में कॉमन साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं इसको लगाने के बाद, तो सबसे पहला साइड इफ़ेक्ट ये आता है कि मरीज़ों में जो है स्टमक अपसेट होने की काफ़ी समस्या देखी जाती है कि मरीज़ों में जो है पेट ख़राब होने लगेगा, दस्त लग जाएंगे उनको। और इसके अलावा गाइस इस इंजेक्शन को लगने के बाद कभी-कभी रोगी को चक्कर आ जाते हैं, डिजीनेस वगैरह हो जाती है, वर्टिगो हो जाते हैं, तो ऐसी कंडीशन जो है क्रिएट हो सकती है। तो ऐसी अगर कुछ सिचुएशन बनती है तो उस कंडीशन में बिल्कुल भी इसको सेवन ना करें, इसका इस्तेमाल ना करें, रोक दें और अपने डॉक्टर को बताएं, जिससे कि वो आपको एक सही मेडिकेशन दे सकें। दोस्तों हमेशा आपको एक बात का ध्यान रखना है, मैं आपको हमेशा अपनी वीडियो में बताता हूँ कि जब भी आप कोई भी मेडिसिन यूज़ करते हैं हमेशा अपने डॉक्टर की सलाह से यूज़ करें। गाइस ये थी आज की इस वीडियो में इंजेक्शन taxim के बारे में जानकारी। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा और वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक और शेयर कर सकते हैं गाइस। साथ ही चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे आपको ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो मिलते रहे।